Everyone, welcome back to our channel. इस वीडियो में आज हम डिस्कस करने वाले हैं किस तरीके से आप एक Private Job के लिए अप्लाई कर सकते हैं थ्रू जॉब पोर्टल्स। कुछ कैंडिडेट्स ऐसे होते हैं जो अप्लाई तो करते हैं पर उन्हें रिवर्ट बैक ऑपोजिट साइड से नहीं मिलता है, या फिर आप गलत तरीके से सर्च कर रहे हैं या गलत प्रोफाइल के लिए सर्च कर रहे हैं। कहीं तो जो भी गलती हो रही है उसको किस तरीके से सही करना है या फिर किस तरीके से अपनी प्रोफाइल को मेंटेन करना है जिससे आपको रिवर्ट बैक भी मिले और आप अपनी जॉब, ड्रीम जॉब प्रोफाइल के लिए अप्लाई भी कर पाएँ। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। इनकेस अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में भी लिखकर बता सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। इस तरीके से आपकी जो प्रोफाइल है आपकी डिस्प्ले पे कुछ इस तरीके से दिखेगी, ठीक है। यहाँ पे आपका नाम, आपका जो भी हेडलाइन है यहाँ से आप एडिट कर सकते हैं। बाकी इसके अलावा आपको किस तरीके से अपनी प्रोफाइल को अट्रैक्टिव और थोड़ा इंप्रेसिव बनाना है ताकि जो भी रिक्रूटर्स होते हैं, जो भी एचआर होते हैं, वो आपकी प्रोफाइल को एक बार देखते ही उसको दोबारा एक बार चेक करें कि हाँ इसमें क्या है क्या नहीं है, वो खोलकर देखना है। तो सबसे पहले मैं आपको कुछ ऐसे पॉइंट्स बताऊंगी जिन चीज़ों को आपको ध्यान रखना है। पहली चीज़, आपकी जो LinkedIn प्रोफाइल है वो आपकी थोड़ी अट्रैक्टिव होनी चाहिए, थोड़ी इंप्रेसिव होनी चाहिए ताकि ओपोनेंट को उसको देखने में थोड़ा फॉर्मल लगे। जैसे कि आपका अगर LinkedIn जो पेज है वो थोड़ा फॉर्मल दिखना चाहिए। तो पहली चीज़ होती है आपकी, आपका बैकग्राउंड और आपका फोटोग्राफ। तो यहाँ पे जो आपके फोटोग्राफ और आपका जो बैकग्राउंड होता है उसमें अगर आपको ये अपनी ऐसी फॉर्मल फोटो लगाते हैं विद छोटी सी स्माइल तो वो ज़्यादा थोड़ा अच्छा लगता है और थोड़ा फॉर्मल भी लगता है। बाकी इसके अलावा दूसरी जो चीज़ है वो है आपकी LinkedIn हेडलाइन, यानी कि यहाँ पे आपको जैसे दिखाई दे रहा है अकाउंट स्पेशलिस्ट, ठीक है। इनकेस अगर मुझे कुछ भी इसमें चेंजेस करने हैं, अगर मुझे यहाँ पे नेम के जस्ट नीचे यहाँ पे कुछ थोड़ा अट्रैक्टिव होता है तो थोड़ा ज़्यादा अच्छा लगता है। यहाँ पे आपको ये ऑप्शन दिख रहे हैं फर्स्ट नेम लास्ट नेम, यहाँ पे अपनी सारी इंफॉर्मेशन डाल सकते हैं। हेडलाइन यहाँ पे आपको दिख रहा है, यहाँ पे आप कुछ भी जो भी आप अपनी नेम के नीचे हेडलाइन डालना चाहते हैं वो यहाँ पर आप मेंशन कर सकते हैं, ठीक है। लोकेशन, आपकी सिटी, ये बेसिक आपका आ, आपकी पर्सनल इंफॉर्मेशन है वो आप इसमें ऐड ऑन कर सकते हैं। यहाँ पे आपको सेव का ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ से आपको सेव कर देना है चेंजेस, अगर इन केस अगर आप कोई भी चेंजेस कर रहे हैं तो। नेक्स्ट थर्ड चीज आपकी जो मेन है वो है आपकी complete information about your achievements, your education, यानी कि आपकी पर्सनल इंफॉर्मेशन इसमें होनी चाहिए। जैसे कि अगर आपने आपकी कोई भी अचीवमेंट्स हैं या आपकी इंटर्नशिप से आपने जहाँ भी इंटर्नशिप किया हुआ है या फिर जिस जिस प्रोजेक्ट्स पे आपने काम किया है वो सारी चीज़ें इसमें ऐड होनी चाहिए।
ऐड पर्सनल सेक्शन का आपको जो इसमें ऑप्शन दिखाई दे रहा है, यहाँ पे अपने स्किल्स, आपके करियर ब्रेक, पोजीशन, एजुकेशन, ये सारी चीजें आप इसमें ऐड कर सकते हैं। इनकेस इसके अलावा भी अगर आप कुछ ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको एडिशनल का टैब दे रखा है, यहाँ पे आप उसमें ऐड कर सकते हैं। नेक्स्ट है आपका कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन, यानी कि इन केस आपने किसी जॉब के लिए अप्लाई किया है और जो ओपोनेंट है, एचआर है या फिर रिक्रूटर है, उसको आपकी जॉब जॉब जो आपकी प्रोफाइल है वो ठीक लग रही है, वो आपको कॉन्टैक्ट करना चाहता है, तो यहाँ पे आपकी कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए, यानी कि आपका ईमेल आईडी, जो भी ईमेल आईडी या फिर आपका फ़ोन नंबर एक्टिव है वो आप इसमें अपलोड कर सकते हैं। इसके अलावा जो आपका रिज्यूमे होता है वो भी इसमें अपलोड हो जाता है, यानी कि अगर आपने रिज्यूमे बना रखा है और आप चाहते हैं कि डायरेक्टली कोई भी रिक्रूटर या एचआर सर्च कर रहा है उसमें आपका रिज्यूमे डायरेक्टली उसको शो हो जाए, तो यहाँ पे आपके लिए रिज्यूमे का ऑप्शन भी रहता है, बिल्ड अ रिज्यूमे, यहाँ पे आप अपलोड कर सकते हैं। ठीक है, इनकेस अगर क्रिएट भी करना चाहते हैं तो वहाँ पे ऑप्शन है क्रिएट करने का, बट वैसे अपलोड करने में ज़्यादा बेनिफिट होता है। इसके अलावा जो कुछ चीज़ें हैं, इसके बाद आपको अपने जॉब प्रोफाइल के लिए सर्च कैसे करना है वो मैं आपको बता देती हूँ। यहाँ पे जो आपका सर्च यूआरएल है, यहाँ पे आपको सर्च करना है। आप दो तरीके से सर्च कर सकते हैं, यानी कि अगर आपने कोई कंपनी सोची हुई है कि मुझे इसी कंपनी में काम करना है तो यहाँ पे आप कंपनी का नाम अपडेट कर सकते हैं। यहाँ पे जो सर्च का यूआरएल है, यहाँ पे जाके आप अपनी प्रोफाइल के लिए या अपनी कंपनी के लिए सर्च कर सकते हैं। लाइक like, अगर आप किसी कंपनी के लिए, किसी पर्टिकुलर कंपनी में ही जाना चाहते हैं तो यहाँ पे अपनी कंपनी सर्च कर सकते हैं, या आप किसी पर्टिकुलर जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हैं, जैसे आप अकाउंटेंट के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आप यहाँ पे अकाउंटेंट भी सर्च कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपके नज़र में कोई रिक्रूटर या कोई एचआर है, आपको नाम पता है, या जो आपका रेफरल दे सकता है, रिकमेंडेशन दे सकता है, वहाँ पे वो भी नाम आप यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। लाइक like मुझे यहाँ पे अकाउंटिंग जॉब्स सर्च करने हैं, ठीक है, जो मैं ऑलरेडी सर्च कर चुकी हूँ। अगर आप डायरेक्टली एचआर को कांटेक्ट करते हैं तो जैसे अगर सपोज मुझे टेक महिंद्रा के एचआर को कांटेक्ट करना है तो मैं यहाँ पे directly tech HR Tech Mahindra, तो जितने भी कॉन्टैक्ट्स हैं लिंक्डइन पे अवेलेबल वो आपको यहाँ पे शो हो जाएंगे। ठीक है, यहाँ पे आप जाके देख सकते हैं एचआर एग्जीक्यूटिव एट महिंद्रा। ठीक है, यहाँ पे आप सर्च कर सकते हैं, जिसको भी आपको रीच आउट करना है यहाँ पे आप रीच आउट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको जॉब्स, पीपल, पोस्ट के हिसाब से यहाँ पे जो डिस्प्ले है वो देखने को मिल जाती है। अगर आप किसी पर्सन को कांटेक्ट करना चाहते हैं तो उस तरीके से कर सकते हैं, अगर आपको जॉब ठीक लगती है तो उसके अकॉर्डिंग भी आप कांटेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा जब भी आप प्रोफाइल खोलते हैं किसी भी एचआर या आप किसी रिक्रूटर की, जब आप प्रोफाइल खोल के देखते हैं तो नीचे वहाँ पे आपको कॉन्टैक्ट इन्फो दिखाई देता है, वहाँ पे जाके आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। उनकी ईमेल आईडी या फिर उनका फ़ोन नंबर अगर आपको मिल जाता है तो आप उस पर भी डायरेक्टली अपना रिज्यूमे अपलोड कर सकते हैं, या फिर आपको एक ऑप्शन दिया होता है मैसेज का, वहाँ पे जाके भी आप उनको रीच आउट कर सकते हैं। बट uh, सही वही रहेगा अगर आप ऑफिशियल तरीके से रीच आउट करते हैं, यानी कि अगर आप ईमेल के थ्रू उनको रीच आउट करते हैं। बाकी उसमें आप अपना रिज्यूमे भी अपलोड कर सकते हैं। ये कुछ ऐसे पॉइंट्स थे जिनको अगर आप ध्यान में रखते हैं तो मे बी ओपोनेंट साइड से आपको जो है रिवर्ट बैक भी मिलेगा। और जिस भी पोर्टल पे आप अप्लाई कर रहे हैं, whether it is this LinkedIn और आपका शाइन या आपका नौकरी डॉट कॉम, जिस भी पोर्टल पे आप अप्लाई कर रहे हैं तो आपको डेफिनेटली रिवर्ट बैक जरूर मिलेगा। Thank you so much for watching. In case अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में भी लिखकर बता सकते हैं। Thank you.